राजपाल तमिल साई संदर राजन जी केंदर सरकार में मेरे सहयोगी बाई जी किष्ण रेडी जी या उपतित सभी वरिष्ट मानुभाव देवी और सजनों आज जिन परियोजनाओं का सलानियासा लोकारफण हुआ है मैं इनके लिए तेलंगणा को बहुत बहुत बधाई देता हूँ ना कुटम सपहलारा किसी भी देश और राज के विकास के लिए बहुत आवश्रक है वो राज बिजली उत्पादन के विष्णे में जादा से जादा आप मंदिर भर हो जब राज में बिजली की प्रत्यूरता रहती है तो इज अब डूइंग बिजनेस और इज अब लिएंग दोरों ही सुधर जाती है सुचारू बिजली सप्लाई राज के विकास को भी गति देती है आज पेदपल्दी जिले में एंटीपीसी के सुपर थर्मल प्रावड प्रोजेक्ट की पहली उनिट का लोकारपन हुआ है जल्दी इसकी सेकंड उनिट भी शुरू हो जाएगी जब इस प्रोजेक्ट का सेकंड फेट पुरा होगा तो इस प्लांट की इंस्टॉल कैपिसिटी चार हिजार मेगावोट हो जाएगी मुझे खुशी है कि एंटीपीसी के देश में जितने भी पावर प्लांट है उसमें यह सबसे आदुनिक प्लांट है इस प्लांट में जो बीजली पैदा होगी उसका बहुत बड़ा हिस्सा देलंगणा के लोगों के बिलेगा हमारी सरकार जिस प्रोजेक्ट की शुरुआत करती है उसे पुरा भी करके दिखाती है मुझे आदे अगर 2016 में मेरे इस प्लुजेक्ट की नीव रठी थी अब आज इसके लुकारपन का भी सौभा के मुझे मिला है यही हमारी सरकार का नया वर्क कल्चर है ना कुटम सुम बुलाय रहा है हमारी सरकार तेलंगरा के लोगों के उर्जा से जुड़ी अन्य जुरुरतों को पुरा करने के लिए भी काम कर रही है वो दिन पहले ही जब मैं हासन चेरलापली LPG प्लाइन का लोकारपन करने का मुझे अउसर मिला था ये प्लाइन प्लाइन LPG ट्रांस्पोर्बेशन और इसका ट्रांस्पोर्टेशन और डिस्टिबूशन की सेफ कॉस इफेक्टिव और इको फ्रेंडली व्यवस्ता विक्सित करने का आदार बनेगी ना कुटम सभ्यूलारा आज ही मुझे धर्माबाद, मनोहराबाद और महबूत नगर करनूलू रेल्वे स्टेशन के इलेक्रिफिकेशन ट्रोजेक को राष्ट को समर्फित करने का आउसर प्राप्त हुआ है इसे तेलंगरा की कनेक्टिविटी भी बढ़ेगी और साथ ही दोनों ट्रेनों की अउसर गती भी बढ़ेगी भारतिय रेल अगले कुछ महनों में सभी रेल लाइनों के सत्व प्रतिशत इलेक्रिफिकेशन का लक्ष लेकर करके चल रही है आज ही मनोहराबाद सित्धी पेट नई रेलिंग कागवी लोखारपन हुआ है इससे व्यापार कारोबार को बढ़ावा मिलेगा 2016 में मुझे इस परियोजना की भी नीव रखने का आउसर मिला था आज एक काम भी पुरा हो गया है ना कुटुम्ब सब्यूलारा हमारे देश में लंबे समय तक हेल्थ केर पर से सम्रुद्ध लोगों का अधिकार्थ हम जाता था बिते नव वर्तों में हमने चुनाउती को हल करने के लिए कई कदम उठाए जिसे स्वास्त सुविदाएं अवेलेबल भी हो एफोर्डेबल भी हो बारत सरकार मेडिकल कॉलेज हो में और एम्ज के संग्हा बढ़ा रही है तेलंग ना के लोग एम्ज की बीबी नगर में चल रहे है भवन दिर्बार का हमारा काम भी देख रहे है जब अस्पदाल बढ़े हैं तो साथ ही मरीजों का ध्यान रखने के लिए डॉक्टर्स और नर्सेश की संग्हा भी बढ़ रही है ना कुटों मुसभी उलारा आज भारत में दुनिया की सब्से बड़ी एल्थ एस्ष्वरंस स्कीम आईश्पान भारत चल रही है इसके कानद जिफ्ट लंगरा में सतर लाज से के अधिक लोगों को पांच लाज रुपे तका मुप्त लाज करवाने की गैरंटी मिली जना उसे जी केंदरों पर गरीब और मिडर क्लास को 80% डिसकाउंट पर दबाई दी जा रही है इससे परिवार हर मैंने हजारों रुप्ये बचा पा रहा है ना कुट्रम सभी लारा हर जीले में अच्छा हेल्थ इंट्रासेक्टर हो इसके लिए हमने प्रधान मत्रिय आउच्पान भारत इंट्रासेक्टर मिशन की शुड़बात की है आज इस मिशन के तहरे त्यलंगरा के 20 क्रिटिकल केर ब्लॉक्स का से लान्यास हुआ है इन ब्लॉक्स को ऐसे बनाये जाएगा कि इसमें डेडिकेटेड आइसोलेशन वोर्स अक्सिजन सप्लाई इन्फेक्शन प्रिवेंशन एंड कंट्रोल की पुरी व्यवस्ता हो त्यलंगरा में सभास्त सुविदाय बढ़ाने के लिए पाँच हजार से दिक आईश्मान भारत हेल्थ एंड वल्लेश सेंटर भी काम कर रहे कोरोना वेश्विक में हमारी के दोरां त्यलंगरा में लगवाग 50 बड़े पिये से ऑक्सिजन प्लांट लगाए गए जिसमें लोगों का जीवन बचाने में बहुत मदद मिली ना कुट्रम सभिलारा उर्जा रेलिवे और स्वास्त जुड़े अहम प्रोजेस के लिए त्यलंगरा के लोगों को मैं फिर से बहुत-बहुत बदाई दिता हूँ और अब मुझे अगले कारकम के लिए लोग इंतजार कर रहे हैं बड़े उमंग उत्सा से इंतजार कर रहे हैं खुला मैदान है तो वहाँ कुछ खुल करके बाते भी हो जाएगी बहुत-बहुत धन्यवाद झाल